दर्शमा पर पहले हिसे जी दिख्छा है के एक चंदर मौन जैन नादा बच्चा रजनीश अच्यारे रिनीश पगवार श्री रिनीश टिकर कि में पहुंचा है वो दी बचार तरह कि में देश ते दुनिया दे लोकान वाफ देवल खिजदी है कि में ओओ पूरे देश देविच समाजबात दी गल करता है कि में खुले सेक्स दी गल करता है कि में ओओ तारनमा तोड़ता है अजीआ फ़्यक्तिया और देश देश ते पाकते मसलें थे भी गल करता है जिस करके ओओ सरकार दे निशाने थे रहन दे जिस करके ओसनू एक देश दे सूपह दे बिच रहन लेई आशन बनावडी जगानी दिती जानी ज़गानी दी ज़गानी है अकर्षन हो जान दा है ता उन्हों उत्वों दे नवाई पेरोकार अमरीका बलाँ दिया अमरीका फिर ओर जिनीश परम ना दा एक एलाका बनाँ दा है जिधे दी कानून वक्रेने जिधे दा रैंड सेंड वक्राइ ते जिधे ओहो बहुती जल्दी चर्चा दे विच्छा जानदा है एक दुनिया दी मनी जानदी पावर अमरीका नू ओदा समू चनौती परया नजर होंदा है अमरीका उदा सतर्क होंदा है ते फिर एक दोशा दा दोर चलता है उदिया रॉल्स रहे गटियां दा चिकर होंदा है थे रेंड सेंड दी गल हुंदी है उत्हों दे अन्वाईब की अदे ती मामला अदालत एक तकर पूंचते है रजणीश नो बारा दन जेल चे रहिना पैंदा है ते चार लख डालर दा जरुमाना दे की डीपोर्ट होना पैंदा है ते इस तो पहलना आई नहीं नहीं होंदा कि इकी देश उन्हों अपने देश देविच ना दाखल हों वैन कर देंदेए 1986 दे विच्च रजनीश फिर आप दे देश पारता हुँदा है ते पुने दे विच्च आके मौनतार कर दे उस तो अगे दिगल कर दे है 1926 दो बाद जञनीश आप दे पैरुकारां दे विच्च आके चुप करके बुद्धा हाल दे विच्च सुभा शाम बैठना शुरू कर दे नहीं है ते इस दोरान पेरो कारां बननों लगाए जाए दोश के जेल दे विच बारा दे रेंड दोरान उनों इक ठेलिये मेटल नाम दा स्लोक पाईजन दिता गया है वो असर्व खावना शुरू करता है वो दी सेथ विगंडी शुरू हुंदी है ते उन्नीस सो अनन्यमे दे विच ओहो अपना लास्ट पाशन लास्ट तक्रीर आप देनों आयाना संजी करता है उन्नीस सो अनन्यमे अप्रैल तो रजनीश अच्यार्य जनीश पगवान सिरी जनीश अपने पाशन देनों बंद कर चुकिया है उस्तों बाद वोदी सेथ विगड़ती लगातार जा रही है उन्नीस सो अनन्यमे दे विच फिर एक नाम दिता जन्द है पैरो काराम बनों ओशो उस्तों बाद सारे टेड़ बारक बदल दिते जन्दे ने आश्रमदा नाम बदल दिता जन्द है ते जिन्यावी चीज़ा आश्रमदा जुड़ियां होने ने वो सारी बदल दिते जन्द है गल करिये ठारा जन्वरी उन्नी सो नबबे नू सेथ कुछ जादा विगड़ दी नजर आश्रमदे डॉक्टर गोकल गोकानी नू बलाया जन्द है ओर रात पे एट पर ही गुजर दी है ते उन्नी जन्वरी उन्नी सो नबबे नू एक ऐलान आउंदा है के ओशो नहीं रहे ओश्रीर छट गए एहे मौत ओदों तो ही विवादा चलनी आ रही है के मौत किमे हुई जेड़ा पैरोकारा बलों पहला कहा गया सी के अमरीका दे विचे जेल दुरान एक सलोप वाईजिन दिता गया सी एह उस दासर है या उसनों मारा गया है वो दे नेडे दे सैयोगिया ने नेडे दे पैरोकारा ने जदों के आश्रम दी करवायत हुंदी है के जदों कोई सवामी जिन्हों ए नाम दिता जानदा सी गा आश्रम बनो या कोई भी आश्रम जुड़े है व्यक्ति आर्दा सरीर चाड़ दाता ओदो जशन मनाये जाने ते ओशो दे ते शटन दे बाद भी जशन क्यों ना पूरे जशन मनाये जान दे ने जशन तो बाद एक समाती बनाई जान दी है जिस ते लिखे जान दा है जनम दी तारीक दे के ते मौत दी तारीक दे के कुछ लेना उक्रिया जान दी है ने के ए समय तो लेके ए समय तक एह सक्षियत इस दुनिया ते आई ते एक मसाफर दी तरह गुजरी ते अपना सफर पूरा करके जली गई एह सक्षी ते ना कदे जन्मी ते ना कदे मरी डक्टर गोकल गुकानी बनो दित्ते हल फनामे दे विच उनना ने साफ लिखे है के दो को वज़े दे करीब वो आश्रम पहुंच दे है आश्रम पहुंच दे तो बात एक अजीब तरह ता महौल हों दे देखनों मिलता है ते नजदीकी चेलियां बनो सिर्फ उसनों एक मौत तर सर्टीपकेट जारी कर ले दवा बनाया जाना उसनों देखन नहीं देखना जाना ते दवा बनाया उन्दे पे चो कार्ण दास्दी ने कार्ण केह दे के दिल दे दौरे दे कार्ण मौत होंदा सर्टीपकेट जारी करना पेंदा है ओशो पगवान श्री जिनीश दी मौत उन्नी जनवरी तो लेकी आज दिकर विवादनाच की निज़र आ रही है अदालतनाच केस चल रहे है जदों के रजिनीश दी मौत ओशो दी मौत डक्टर गोकल गोगानी बलू दिते सर्टीपकेटम सार दिल दे दौरे ना होई है औरे डक्टर गोकानी काफी समय बाद बोल देने के मैं ता उस सर्टीपकेट ते दस्तक करन तो पहला रजिनीश दो ओशो देख्या विनी के उस दी मौत किना कारना करकी हुई क्योंके मौत तो बाद ही कुछ पेद पर ये तरीके ना ओशो दे नजदीकी चेलियाने आश्रम दे सारे ही परवंदा ते बड़े अजीब तरीके ना कभजा कर लिया उसनों आप दे निगरानी हीट ले लिया फिर एक जुगेश ठकर नाद एक चेले ने अदालत विच चनौती दिती कली रजिनी दे सहत बारे हुई जो सठे सत तो ज़ादा सठे सत सो तो ज़ादा टाइटलां दे विच वर्डर कार्ड अब गिनी दे विच दर जाए उस सहत तो सो करोड दे करीब रॉयल्टी हों दी है इस तो बात जब आप गल करिए आश्रमा दे देश दे बडेश दे विच बहुत आश्रमा दे उत्थोंदा रेविन्यू उत्थोंदा मालिया भी होँदा है इस करके कोशो दे सारे ही ज़ादादनों लेके विवाद अच ते करें ते उदी मौतनों लेके कोई भी कलियर्टी नहीं है साफ नहीं है प्रती दिन सवाल तो सवाल खड़े हो रहे ने अपना उन्हा सवालना दे गल कर दे है ते उदी जैदात दे गल कर दे है ऐसे तरहीं आश्रम दी सकत्तर मा नीलम नेके इंटर्विज केहा के रजनीश दी ओशो दी मदर माता काही समय कहती रही के ओशो दे नजदीकिया ने ओदे बेटे नू मार लेता ऐसे तरहीं सवामी सत्या विदान ने कहा के ठारा तरीक नू ओँआ ओशो दे कोड़े सान जिनना ने भुद्दा हाल तो जानतो पहला ओखुद नहाए उन्हान ने चोगा पाया जिराबमा दे टोपिया पाउड़ों सिर्फ उसनू कहा गया ते उन्हान ने कहा के उसनू बुद्दा हाल दे विच लाचना पर उन्हान दे सिद विगड़ी होई सी इस तरह दे बहुती सवाल पुणे दे पत्तरकार हू किल्ड ओशो एक पूरी कताब उन्हान दे मौत तेर हस्ते लिखी पुणे दे पत्तरकार अभे वैद्या दुवारा लिखी कताब हू किल्ड ओशो दे बड़े अजब तरह दे सवाल उठाए गए ने उन्हान दे मौत तो बात जा मौत समें उन्हे दे नजदीकिया नो मिलनी दिता गया जा डक्टर कोकुल गोकानी दी गल करिये उन्हा दे ब्याना तो न दे सवाल ठाए ने के एन्नी जल्धी ओशो दा संसकार करन दी की लोड सी एन्नी जल्धी ओदी वसीद नूं आप दे आश्रम दे स्वामी दी ताओं कहने ओशो ने कोई वसीयत नहीं लिखी सी उनना दी आवदा विचार सी के विचारा दी कोई रॉयलिटी नहीं हुंदी क्योंके ए रॉयलिटी जी दी सौकरोड दे कलीब मालिया आश्रम नुन हुंदा ओवी आश्रम दे नजीकिया ने आपने नाहिट कर लिया इस तोबाद ओशो लॉटस कम्यून बननो ओशो इंटरनेशनल दे टेड मार्क दे दवा कीता गया सी जो ग्याराक तूपर दो हजार स्तारा नो ओशो इंटरनेशनल दे हक विच हो गया इस तरह लगातार विवातां ओशो कम्यून इंटरनेशनल रहे है ते रजनीश ते ओशो दी मौत वारे हजे पेद बने होया अपा होर गल्ला करते हैं खोर भी स्वामिया ने खोर तरह दे जवाब उठाए ने स्वाल उठाए ने ओशो टाइम्स दे 1995 दे अंक दे विच अनंदो स्वामी दे इंटरिवु शापी गई है जिस विच भी जेस तरह दे स्वाल उठाए गए ने पर वो दे कोई संतुस्ती जन जवाब ओस इंटरिवुच नहीं हो दे फिर दो यार सोड़ा नूँ गू किल्ड ओशो दा राइटर आशन में चे जन दा है सत्या विदान दोनों दोबारा मिलता है जिसने ओशो दे उन्नी तरीक नूँ दे शड़न तो पहला ठारा तरीक दा पहला वैवन कीता सी कि ओशो किस तरह उठदे है किस तरह न उठदे है ते किस तरह चोगा पौण नो केंदे हैं ते किस तरह घुत ध्यात केंदे किताब अभे बैद्या पत्तरकार दुबारा लिखी गई बड़े ही सवाल खड़े कर दी है ओदी एक खास गलते पागोर करिये था ओशो दी मौत तो बाद जड़ी वसीयत दी गल कीती जादी है ओस मुझ जानन परती उसने ओस में जशेष शवामीत अमरतों वनों जल्दी न पेड़ पर तरीके न सारे आशरमदा कंट्रॉल अपने हत्था वे चलिया गया सी ओस तो जड़ो पुछा गया जाकि के एव वसीयत ओशोंने कदोंना नो दिती जहां उसने कोई रिकाड है जहां उसने कोई आउडियो वीडियो है ता इस सारी गल्ला करन तो बाद इंकारी होंदे जशेष पड़कुछ दे है ओहो अभे नो जवाब देंदे है कि उसकोड कुछ नहीं है जदो पड़क देने ता एक आप महारे ही जवाब होंदा कि उसने कोई जवाब नहीं है इस तो बाद अपाँ माशिला दी कल कर दे है जो औरेगन देविच ओशो दी निजीस का तरसी उस सारी प्रॉपर्टी सारा कुछ उठोंदा परवंदो देख दी सी उदो हो चर्चा चाहिए उस ते बड़े दोश लगे ते उसनों 1986 देविच अमेरिका दी सरकार ते होर ने मिलके 20 साला दी साजा दी साजा कटन तो बाद उसने उसोशमदी किताब भी लिखी उबीते दिनी पार देविच भी आई होई सी ते उसने कोई भी ओशोदे खिला हो दे बिच कोई गल नहीं किती उस तो बाद उएक को हो बजर्ग दे लोड़ बंदा लीक आश्रम चला रही ओशो दे जीवन तो लेके ओशो दी मौत तक वोदे वीचारां नू लेके वोदे जयाउन दे त्रीके नू परचार नू लेके सारा जीवन विवदां चले ऺल्ट इना विवादानों देखके जित्थे पूरी दुनिया दे पकपाती ते वरोदी बहुत बड़े समूनों खिचेया उसने ते उथे फिल्म डस्टी नों भी खिचेया उस दे जीवन ते 1974 तो लेके उन्नी सो अनन्न में तकर छे तो सत फिल्मा बढ़िया ते फिल्मा दे ना अजब अजब दे तरांदे सान एक फिल्म दा नाम रोहानी अत्वादी तक रख्या हुए है ते तुसी समझ सकदे हों के रजनीश पगवान शिरी रजनीश ते ओशो दा जीवन की सी ते जिस दी मौद हजे तकर पेद मनी होई है ते ओदा जीवन भी पेद रहा है ओशो एक पेद सी ते पेद रहा ते पेद बनके खुन भी विचे रहा है चाहे आश्रम दे विचे ते चाहे उस दे जीवन दे विचे जिसने समाच ते बहुत बड़े नौजवान वर्गते आवदे विचारा नाव एक बहुत बड़ा प्रवाफशट है जो अज़ भी दिसते है ते जिसने दुनिया दी पावर मननी जादी अमरीका यही शक्ती नो बगा रहा ते उसनों सोचन तिक मजबूर कर दिना ते कुछ लोग उसनों बरोदी ते कुछ लोग उसनों मलेनियम मन्दे ने विचारता रा देगे जाए ते बहुत बड़े मैगजीना ने उनों सदीदा मलेनियम विचार कवी अलाने आए ते कुछ लोग उसनों अज भी पगवान मन देने गुरू मन देने रब मन देने ऐसी पूरी कहाणी एक विवादत तार्मक गुरू दी जिसनों सेक्स गुरू भी कहा गया जिसनों रोहानी अत्वादी भी कहा गया ते असी जही शक्षीता ते अईये बिवादत मसले नो लेकी तो हड़े सामने पेश हुदे रहने आए फिर मिलती है कोई नमे विशे ते नमी कहाणी नो लेकी